दोस्तों, shatru कितनो बलवान हो वे पैरों को नीचे गिरेगा। नमस्कार दोस्तों, mahabigha चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं धर्मेंद्र। दोस्तों, अगर आपका कोई shatru आपको बार बार परेशान करता है और आप उसे छुटकारा पाना चाहते हैं तो इस मंत्र का प्रयोग से आप छुटकारा पा सकते हैं। मंत्र इतना असरदार है जिसके प्रयोग करने से बड़े बड़े shatru भी कुछ ही दिन में, कितनो बलवान shatru हो, कितनो शक्तिशाली shatru हो, वो पैरों को नीचे गिरेगा। तो दोस्तों, आप shatru से परेशान हैं, इस मंत्र को प्रयोग आपको करना ही होगा। आपको shatru बार बार आपसे लड़ाई करता है, झगड़ा करता है, बार बार परेशान करता है, बात बात में आपसे shatru लड़ता है, झगड़ता है, तो इस मंत्र को प्रयोग से आप shatru को दबा सकते हैं, shatru को उच्चाटन क्रिया कर सकते हैं। shatru परेशान होगा और आपको पैरों को नीचे गिरेगा, आपको खड़े खड़े पैर पड़ेगा। तो दोस्तों, बहुत असरदार मंत्र है और इस मंत्र को किसी भी शुभ मुहूर्त में आपको जागृत कर लेना है और जागृत करने के बाद और इस मंत्र को प्रयोग करना है। और जब भी इस मंत्र को प्रयोग करना है तो किसी अरवा चावल या कच्चा चावल होता है उस पे आप लेकर इस मंत्र को 21 बार अभिमंत्रित चावल पर करना है। और चावल जिसके घर में गर देंगे या जिसके घर में फेंक देंगे या किसी चौखट के पार हो जाना चाहिए और उसको घर में गरा गया या फेंक देंगे तो उसको उच्चाटन क्रिया हो जाएगा, उसको घर में परेशान हो जाएगा और वे घर उसको उजड़ जाएगा। तो दोस्तों, इस मंत्र को सोच समझकर प्रयोग करेंगे तभी आप शत्रुओं को आप पराजित कर सकते हैं। तो दोस्तों, कभी भी इसको गलत प्रयोग न करें और इसको पूर्ण विधि विधान से ही करें। तो दोस्तों, चलिए हम वो मंत्र बताते हैं आप लोग का कि वे मंत्र कौन सा है। तो दोस्तों, मंत्र इस प्रकार का है। ओम नमो पूरन डफल डूर, एकता में वीर हनुमत का चेला, पकड़ पकड़ पाछू मस्तक फोड़ा, सावा मन की जंजीर चढ़ाऊं, अमुख आन मेरा पगे पड़े ना आने पड़े तो माता अंजनी का दूध हराम करे, गुरु की शक्ति मेरी भक्ति फुरो मंत्र ईश्वरो वाचा। दोस्तों, जहां अमुक है, जहां अमुक लिखा हुआ है वहां उस shatru को नाम लेना है। जो आपसे बार बार लड़ाई करता है, आपको बार बार परेशान करता है, उसको इस जगह पर नाम लेना है और नाम लेकर जो मंत्र जपेंगे आप उस चावल को shatru को घर में कर देंगे या फेंक देंगे तो उसको उच्चाटन क्रिया हो जाएगा, उसको घर में सब परेशान हो जाएगा, उसको घर में पूरे बीमार हो जाएगा, shatru मरते मरते दम हो जाएगा। तो दोस्तों इस मंत्र को सोच समझ के करें और इसको गलत प्रयोग न करें। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ।